दोस्तो ये है Realme Narzo series का brand new smartphone Realme Narzo 50A तो आज इसकी करेंगे unboxing, नजर डालेंगे basic features, look designs, camera पर First of all इसका price जान लेते हैं तो हमारे पास ये 4GB variant है जो आपको मिलता है 11,500 रुपे में इसके back side में आपको headline features देखने को मिलेंगे जिने में वीडियो में आपको आगे बताता रहूंगा तो बने रहेंगे मेरे साथ वीडियो में चैनल पे आए हूँ First time और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए Box open करते ही, सबसे उपर आपको एक mini box दिया गया है जिसके back side में semi-jector pin अंदर quick start guide user manual यानि की cover आपको इसके साथ नहीं मिलता है इसके बाद smartphone जिसे हम फिलाल रखेंगे side में और अंदर देखे तो यहाँ पर आपको एक बड़े size का charger adapter दिया गया है काफी heavy है और ये 18 watt का quick charger है 5 volt 2 ampere 9 volt 2 ampere की output rating आपको इस charger से मिलती है इसके अलावा आपको एक white color की USB cable दी गया है और इसमें आपको type C USB cable मिलती है चलिए mobile को wrapper से हम आजाद कर लेते हैं तो इसका जो front look है वो काफी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है drop notch display दी गई है और scratch guard पहले से लगा हुआ मिल जाता है mobile का जो back panel है यहाँ पर आपको plastic body दी गई है और यहाँ आपको double design देखने को मिलेगा इस side आपको काफी इच्छे pattern देखने को मिल जाते हैं जिन पर हलके-लके ridges हैं और इस side आपको matte finish मिलती है और इस पर भी आपको ridges मिलते हैं यानि कि scratch आने के एक बहुत कम chance बने रहते हैं उपर camera setup काफी बड़ा बनाया गया है जहां आपको triple camera दिये गये हैं जिसमें main camera 50 megapixel का 2 megapixel का micro और 2 megapixel का depth sensor camera with LED flashlight finger pin sensor भी camera setup के साथ ही attached आपको दिया गया है ये दिखें आपर और नार्जो की branding आपर की गई है mobile के right side में power on key plus volume rockers उपर की side कूझ देहीं left side में sim tray और bottom में 3.5 mm का audio jack primary mic charging jack और speaker दिया गया है finally boot कर दिया है mobile को और इसकी brightness को हम कर देते हैं full ताकि display और अच्छे से देखने को मिले तो 570 nits की आपको इस पर brightness मिलती है और colors काफी अच्छे दिये गए है scroll up करने पर आपको यहां सारे के सारे apps नजर आएंगी कुछ फालतू pre install app भी दिये गए है लेकिन आप इन्हें uninstall कर सकते हैं करके देख लेते हैं unwanted app को आप अपने font से remove कर सकते हैं इसके अलावा edge bezels बिलकुल normal दिये गए है नीचे चिन थोड़ी ज़्यादा मिलती है इसमें आपको दी गई है 6.5 इंच की HD plus IPS LCD जिसका aspect ratio 229 screen resolution 720 x 1600 pixel और pixel density 270 ppi की मिलती है इसमें आपको 60 Hz का refresh rate दिया गया है चलिए अब इसकी setting को हम open कर लेते हैं तो जैसी आप setting को open करोगे तो अंदर का interface बिलकुल same जैसे सभी realme के smartphone में आपको देखने को मिलता है बिलकुल वैसा ही देखने को मिलेगा scroll up करने पर आपको नीचे about phone section दिया गया है realme UI version 2.0 android version 11 आपको इसमें मिलता है प्रोसेसर की बात करें तो 2 GHz का octa-core प्रोसेसर और chipset MediaTek Helio Z85 का दिया गया है यानि कि ये एक gaming smartphone है gaming के लिए काफे अच्छा रहेगा 4GB RAM, LPDDR4X की 64GB का internal storage जिसमें से 46GB एविलिवल है यूज के लिए और expandable memory को आप 256GB तक बढ़ा सकते हैं इसके अलावा आपको इसमें 12NM का fabrication दिया गया है graphic Mali Z52 के मिलते हैं mobile की जो height है वो है 164.5 mm weight है इसकी 75.9 mm और thickness 9.6 mm की यानि कि mobile काफी मोटा है 207 gram इसका weight है और इस पर आपको लगी मिलती है 6000 mh की mega battery बात करें इसके front camera की तो 8 megapixel का आपको इसमें selfie camera दिया गया है इसके अलावा अगर आप इसे एक बार charge करते हैं तो ये लगबक धाई गंटे का time full charge होने में लेता है और 17 गंटे लगबक चलता है बात करें इसके camera की तो camera quality आपको अच्छी मिल जाती है colors काफी अच्छे हैं लेकिन जो कमी खलती है वो ultra wide angle camera की जो अगर आपको दिया गया होता तो और भी बढ़िया होता इसके अलावा हम zoom करके देखें तो पूरा 10 गुना आप इससे zoom कर सकते हैं zoom करने के बाद कुछ ऐसी clarity आपको देखने को मिलती है इसके अलावा आपको portrait का option दिया गया है 50 megapixel के camera को enable करने के लिए आपको अलग से option मिलता है यहां से आप 50 megapixel का camera enable कर सकते हैं लेकिन zoom वर्क नहीं करेगा इसके अलावा more setting में देखें तो slow motion video shoot कर सकते हैं time lapse, expert, panorama mode और ultra micro mode आपको इसमें मिल जाता है और यह रहा इसका front selfie camera तो selfie camera आपको काफी colorful और bright मिल जाता है यहां पर आप देख सकते हैं और selfie camera से आप zoom नहीं कर सकते हैं तो friends यह था realme narjo series का narjo 50A price इसकी है 11,500 रुपे price के इसाब से मुझे थोड़ा सा यह महेंगा लगबाग 10,000 रुपे इसकी कीमत होनी चाहिए थी क्योंकि अगर आपने use किया है realme narjo 30A तो बिल्कुल वैसा ही यह smartphone है बस थोड़ा सा design change कर दिया है और camera इसका upgrade कर दिया है यानि कि 50MP का camera दे दिया है लेकिन 50MP के camera भी आपको बिल्कुल वैसा ही लगेगा जैसा आपको narjo 30A का 13MP का camera लगता है इसके अलावा आपको प्रोसेसर बिल्कुल वै दिया गया है 18W का fast charger उसमें भी मिलता है 6000Hz की बैटरी उसमें भी दी गई है तो ज़्यादा कोई upgrade नहीं किया गया है इसके अलावा आपकी पसंद matter करती है अगर आप इसे purchase करना चाते हो साड़े 11,000 रुपे में तो कर सकते हैं otherwise अगर आप ध्यान दें और थोड़ा सा सोचें तो full HD plus display के साथ आपको कई smartphone other companies के market में मिल जाएंगी आसा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके कुछ न कुछ काम आएगी